दोस्तों आज हम आपको बताएंगे इस दुनिया पाए जाने वारे से प्यारे जानूरों के बारे में तो वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा सूगर ग्लाइडर ये क्यूर सा दिखने वाला जीव दिखने में काफी हद तक गिलहरी की तरह दिखता है लेकिन ये गिलहरी नहीं होता है ये जीव काफी फूर्तेले भी होते है इसलिए इने अपने घरों में पालना पसंद करते है लेकिन अगर आप इने पालने की सोच रहे हैं तो ध्यान दे कि ये रात में एक्टू रहते हैं और यहां से वहां भटकते रहते हैं जिस वक्त आप सोई रहे होंगे उस वक्त यह सूगर गलाडर सबसे ज़्यादा एकटू रहते हैं इनकी सबसे अनुकी खासियत यह होती है कि यह जो एक असास दूसरे इस्थान जाने के लिए गलाड़िंग कहा सहारा लेते हैं इसलिए इन्हें सुगर ग्लाइडर कहा जाता है टॉंकिनी स्कैट दोस्तों टॉंकिनी स्कैट बिल्लियों की सबसे अलोकी प्रजादियों में से एक मानी जाती है टॉंकिनी स्कैट आम बिल्लियों से काफी अलग होती है यह बिल्ली काफी समझदार और फुर्तीली भी होती है इसके अलावा यह बिल्ली अपने मालिक के प्रति काफी वफदार भी होती है और हमेशा अपने मालिक के साथ प्याज से रहना पसंद करती है यह कैट आमतोर पर कनाड़ा, थाइलेंड और इडाटे स्टेन में पाए जाती है इनकी बारे में कहा जाता है कि यह अपने माली के प्रतिवफधार भी होती है यह अकेले रहना बिलकुल ही पसंद नहीं करती है इनका यह मासूम सा चैरा दिखेने में यह बहुत क्यूट लगती है हाईसित मकाव दोस्तो आप सब लोगे ने तो कई नतरह के तोते आसपास उड़ते हुए जरूर देखे होंगे लेकिन हाईसित मकाव को देखकर आप हैरान हो जाएंगे जहां आमतर पर तोतो का रंग हरा होता है वह हाईसित मकाव का रंग निला होता है दोस्तो यह अपने मालिक के प्रति दोस्ती करने में बहुत जल्दी ही सीख जाते है क्योंकि यह बेहत बुद्धिमान भी होते है और जल्दी किसी भी बात को समझ लेती है ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुब्सूरत होती है तो दोस्तों ये थे दुम्या के सबसे प्यारे और क्यूट से दिखने वाले जानवर तो फिलाल दोस्तों आज के लिए बसनना ही उम्मेदे आपको ये वीडियो अच्छे लगी होगी वीडियो अच्छे लगी है तो वीडियो के लाएं कि हमाई चाहल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद